हेलो और welcome to StudyIQ. इस वीडियो में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, एक ऐसा टॉपिक जो पूरी दुनिया को डिस्कस करना चाहिए before it gets out of hand. China ने एक बहुत ही बड़ा आरोप लगाया है कजाकिस्तान पर। चाइना ने यह कहा है कि कजाकिस्तान जो एक ऐसा देश है जिसके साथ चाइना बहुत ही बड़ी बाउंड्री शेयर करता है, चाइना के हिसाब से कजाकिस्तान में आज के समय एक ऐसी बीमारी शुरू हो चुकी है जो कोविड नाइन्टीन से भी ज़्यादा खतरनाक है। इसके जो सिम्टम्स हैं ये निमोनिया जैसे हैं, मगर इसका जो वायरस है उसके बारे में जानकारी हमारे पास है नहीं। बाय the way मैं आपको वैसे ये बता दूं जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन पर्पस कि कोविड नाइन्टीन और निमोनिया के सिम्टम्स कुछ हद तक सेम होते हैं, जैसे कि लंग्स में प्रॉब्लम, सांस लेने में प्रॉब्लम, मगर निमोनिया की आज के समय वैक्सीन अवेलेबल है और कोविड नाइन्टीन की एज ऑफ 10 जुलाई 2020 जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं हमारे पास वैक्सीन है नहीं। तो चाइना यहाँ पर यह कह रहा है कि कजाकिस्तान में बिल्कुल एक बीमारी आ चुकी है, मगर ये एक नए टाइप का वायरस है जिसके सिम्टम्स निमोनिया जैसे हैं। और आप डिस्कस करेंगे दोनों कंट्रीज यहाँ पर क्या आरोप लगा रही हैं एक दूसरे पर, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। An important topic, a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, go to Google Play Store, download the StudyIQ education app और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स। और हमारी हर वीडियो की अपडेट पाने के लिए make sure to subscribe to StudyIQ and press the bell icon. So समझते हैं यहाँ पर कंट्रोवर्सी है क्या। चाइना की जो एम्बेसी है कजाकिस्तान में, उन्होंने अपनी वार्निंग दी अपने सिटीजन्स को, जो भी चाइनीज नागरिक आज के समय कजाकिस्तान में है। चाइना ने यह कहा कि आप लोग इस देश को छोड़ दो क्योंकि यहाँ पर हमारे हिसाब से एक अननोन निमोनिया जैसी बीमारी फैल रही है जिसका फेटेलिटी रेट कोविड नाइन्टीन से काफ़ी ज़्यादा है। फेटेलिटी मतलब कि मरने के चांसेस इस बीमारी से काफ़ी ज़्यादा हैं, इवन मोर देन कोविड नाइन्टीन। फिर चाइना की एम्बेसी ने अपनी रिपोर्ट में फिगर्स प्रेजेंट करी। इनके हिसाब से पिछले छः महीने में कजाकिस्तान में इस बीमारी की वजह से ऑलमोस्ट 1800 लोग मर चुके हैं और सिर्फ जून के महीने में ही 600 से ऊपर लोग मरे थे। तो बहुत ही तेज़ी से इसका संक्रमण कजाकिस्तान में फैल रहा है अकॉर्डिंग टू चाइना। और उसके बाद जो चाइना का माउथ पीस है, जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का माउथ पीस है ग्लोबल टाइम्स, उसने भी इस पर आर्टिकल लिखा। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इनका आर्टिकल है, Chinese embassy in Kazakhstan urges caution following reports of unknown pneumonia. Now सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कजाकिस्तान वर्ल्ड मैप पे है कहाँ पर। यहाँ पे आप देखोगे ये है एशिया का मैप और यहाँ पे है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की राजधानी आज के समय है नूर सुल्तान और यहाँ पर आप देखोगे इनकी एक बहुत ही बड़ी बॉर्डर है विद चाइना's शिनजियांग प्रोविंस। और आप साइज के हिसाब से भी अगर देखो तो कजाकिस्तान बहुत ही बड़ा देश है। ये एक्चुअली दुनिया का नौवां सबसे बड़ा देश है। आबादी मगर इस देश की बहुत ज़्यादा कम है। Even though it is the ninth largest country in the world, इसकी आबादी न्यू दिल्ली से भी कम है with just 1 crore 80 lakh people. Currency by the way ये लोग यूज़ करते हैं कजाकिस्तानी तेंगी। आपसे मैं क्वेश्चन पूछूंगा, कि कजाकिस्तान के करीब ये एक वाटर बॉडी है, इसका नाम क्या है? क्या ये ब्लैक सी है, रेड सी, येलो सी या फिर कैस्पियन सी? नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करो। सो अब तक आपने स्टोरी समझी है कि ठीक है, चाइना ने इंटरनेशनली और लोकली हर जगह ये कहा है कि कजाकिस्तान में कोविड 19 से भी खतरनाक बीमारी आज के समय फैल रही है। अब जैसे ही ये रिपोर्ट कजाकिस्तान की सरकार तक पहुंची, इन्होंने ओपनली ये कहा कि चाइना फेक न्यूज़ फैला रहा है। यहाँ पर आप देखोगे आर्टिकल है fake news, Kazakhstan after China warns of pneumonia worse than Covid 19। Kazakhstan की सरकार ने यह कहा है कि कोई ऐसी नई बीमारी नहीं आ रही जो बहुत तेज़ फैल रही है। हाँ, कुछ निमोनिया के केसेस मिले हैं, उसके बारे में हमने डब्ल्यू एच ओ को जानकारी दे दी है, मगर जिस तरीके से चाइना यहाँ पर क्लेम कर रहा है कि एक नया आउटब्रेक हो गया है और इवैक्यूएशन की आवश्यकता है फ्रॉम कजाकिस्तान, इनके हिसाब से ऐसा कोई केस यहाँ पर अभी हुआ नहीं है। तो देखो, ये बहुत ही बड़ा इशू है। यहाँ पर दो मेजर कंट्रीज चाइना और कजाकिस्तान दोनों एक दूसरे पर आरोप लगा रही हैं कि ये कंट्री झूठ बोल रही है about a virus. So larger question यहाँ पर यह आता है, या तो चाइना यहाँ पर झूठ बोल रहा है, चाइना कोशिश कर रहा है कि कोविड 19 से जो अटेंशन है ये और डाइवर्ट हो, इसके लिए चाइना ने रिसेंटली काफ़ी स्टेप्स भी चले हैं। फॉर एग्जांपल लद्दाख में अग्रेशन, साउथ चाइना सी में अग्रेशन, जापान के सेनकाकू आइलैंड्स पर एग्रेशन। मगर तब भी हम देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अपने स्पीचेस में, अपनी रैलीज में कभी भी कोविड 19 नहीं कहते, वो हर बार कहते हैं चाइना वायरस या फिर चाइनीज वायरस। तो परहैप्स हो सकता है कि यहाँ पर अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए चाइना ये कह रहा है कि कोविड 19 से भी बड़ी बीमारी आज के समय कजाकिस्तान में है, the world should focus on that. एक पॉसिबिलिटी या तो ये है, या फिर यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि कजाकिस्तान झूठ बोल रहा है और कजाकिस्तान में आज के समय जेन्युइनली एक बहुत ही डेडली निमोनिया जैसी बीमारी फैल रही है और इसके बारे में इनकी सरकार पूरी दुनिया को प्रॉपर जानकारी दे नहीं रही। अब ऐसे टाइम में देखो कंक्लूजन क्या निकल के आता है। कंक्लूजन बहुत ही सिंपल है, हमें डब्ल्यू एच ओ को कंप्लीटली रिवैम्प करना होगा, इसको फिर से रीबिल्ड करना होगा, क्योंकि आज के समय डब्ल्यू एच ओ के पास इतनी पावर नहीं है, इतनी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इनके यहाँ जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं वो करप्ट हैं या नहीं उसको लेकर काफ़ी बड़ा प्रश्न चिन्ह है। तो दुनिया को आज के समय एक ऐसा मैकेनिज्म चाहिए जिसके पास अथॉरिटी हो, जो ट्रांसपेरेंट हो, जहां पर जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहां पर दुनिया के हर कॉन्टिनेंट से लोग आए और जो किसी भी कंट्री में बिना रुके इन्वेस्टिगेशन कर सके फॉर ए वायरस और अ बैक्टीरिया आउटब्रेक। क्योंकि जिस तरीके की दुनिया में आज के समय हम जी रहे हैं, ग्लोबलाइजेशन है, लोग ट्रैवल कर रहे हैं, दुनिया की आबादी आप अगर देखो तो 780 करोड़ हो चुकी है। तो ऐसे टाइम में वायरस का फैलना, बीमारी का फैलना बहुत आसान हो चुका है। We need proper transparency from countries, from an mechanism, एक इंटरनेशनल मैकेनिज्म। नहीं तो देखिए जिस तरीके से कोविड 19 फैला है उसी तरीके से इन द फ्यूचर और बीमारियां भी फैलती रहेगी अनटिल अनलेस कंट्री ज़्यादा ट्रांसपेरेंट नहीं होती रिगार्डिंग देयर डिजीजेस। सो मैं जानना चाहूँगा आपका यहाँ पे ओपिनियन क्या है, आपके हिसाब से डब्ल्यू एच ओ में क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स करने की आवश्यकता है, आप पॉइंट्स में ले सकते हैं in the comment section below. This is right now the end of the video. Thanks for listening and as always God bless you all.